हमारा देश जो है ना सबसे जड़ा कंड्यूसिव देश है पिसमें दस साल में जितना देश बदला है उतना सौ साल में नहीं बदला होगा आइडिया बहुत अच्छा भी हो और इरादा भी बहुत मजबूत है तो भी चांसे ज़ें कि आपका बिजनस फेल हो जाए ज़ें बर क्या होते है प्रॉडट आप ले आते हो कस्टमर बहुता अच्छा है लेकिन मुझको चाहिए नहीं अब उकाका को सीउ नहीं बनाते है मान पावर के नमीक्यू सुपर पावर अब लेकिन नेस्ट में आपके साथ बहुत अब खेलावर अज स्टार्ट अप नेशन में आपके लिए कुछ स्पेशल है कुछ खास जाने माने मोटिवेशनल स्पीकर बिजनस लीडिशिप कोच और बड़ा बिजनस.com के फाउंडर विवेक बिंद्रा से हमने लिया है ठेर सारा स्टार्टप ग्यान इस बातचीत को बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसमें हमारे स्टार्टप गुरु ने बताए हैं एक सक्सेस्फुल स्टार्टप के सारे गुरु आप भी देखिए सुनिए समझे और स्टार्टप कीजिए स्टार्टप कीजिए स्टार्टप कीजिए मेरे साथ दॉक्टर विवेक बिंद्रा का सर बहुत स्टार्टप कीजिए मेरे साथ दॉक्टर विवेक बिंद्रा का वैसा कभी पहले महोल देश में था या वैसे कभी मौके देश में थे स्टार्ट अप पर अपने प्रश्ठ ने पूछा आज पहली दफ़ा ऐसा हुआ है के कैपीटलिज्म विदाउट कैपीटल καजमान आया है ये पहली बार ऐसा हुआ है और दूसरा हमारा देश जो है न मैक्रो एकोनॉमिक्स जो है उसके विशाब से सबसे जड़ा कंडियूसिव देश है आने वाले समय में स्टार्ट अप्स को बिल्ड करने के लिए आंत्रपनियोर्श बहुत जबरदस्त है यहां पर रीजिनल आंत्रपनियोर्श है उनको ग्लोबल बनना बाकी रह गया है मॉडल्स बिल्ड करने सीख रहे हैं थोड़े चेंजिस लाकर के उसको स्केल किया जा सकता है जो पहले महल हुआ करता था उससे आज पिछले 10 साल में जितना देश बदला है उतना 100 साल में नहीं बदला होगा स्टार्ट अप्स के लिए बहुत कंडियो सेफ समय ऐसे एक अच्छा आइडिया ज़्यादा जरूरी है या एक मजबूत इरादा क्योंकि बहुत सारे अच्छे आइडिया बिना इरादे के दम तोड़ देते है अच्छी अगर मैं फंडमेंटली इसको आंसर करूँ आइडिया बहुत अच्छा भी हो और इरादा भी बहुत मजबूत हो तो भी चांसे ज़ें कि आपका बिजनस फेल हो जाए क्योंकि फंडमेंटली आपको क्या चाहिए आपको चाहिए कंजियूमर की वो बर्निंग प्रॉब्लम जिसको आप सॉल्व करें जो कस्टमर आपके बिना अपने आप सॉल्व ना कर पाए पहला फंडमेंटल यह होना चाहिए अगर आप दुनिया की कोई भी बेस्ट और्गनाइजेशन को देख रहे हैं जिसने मौनापली क्रेट करी है मार्केट के अंदर उसने दो प्रश्णों का उतर दिया है पहला कस्टमर की बर्निंग प्रॉब्लम क्या है दूसरा ऐसे कैस को क्स्टमर मेरे बिना अपने-स ना कर पाए दूसरा थोड़ा लंबा स्टेटमेंट है तो रिपीट करूँ का मेरे बिना अपने-स ना कर पाए तो वहां से उसके बाद पर इसको एक्जीक्यूट करने का समया आता है उसके प्रॉडट्स लेने हैं च्छोटा-छोटा-चो मैं letter of intent देने को त्यार है कि मैं आपसे खरीद लूँगा क्या कि कहीं बार क्या होता है प्रॉडट आप ले आते हो कस्टमर बोलता अच्छा है लेकिन मुझको चाहिए नहीं यह बात होती है बिलकुल तो यह है कि जो मैं समझा यहां तक कि सबसे पहले आप problem को identify करें फिर उस पहले कस्टमर खरीदने को कितना जल्दी तेयार है वह बहुत इंपोर्टन है क्योंकि देखिए दर डॉग विल डिसाइड डॉग फूड आपने बहुत अच्छा खाना बनाया आपने कुकुर को पश्चु को का भाई कुता आ जो यार प्लीज खाओ इसको बहुत अच्छ या नहीं थोड़ा फरक है इसमें तो एक स्टार्ट अप के लिए जरूरी है आइडिया लाया इरादा भी लेकिन सबसे पहले किसी एक तो पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करो जो लोग खुद उसे सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं फिर आप उसका सॉलूशन लेकर आ उत्ता बड़ा प्रीमियम मिलेगा इसको बोलते हैं हैसल प्रीमियम फोकस वहीं करना है सारा आपने तो मुवी देखी अक्षे कुमार की पैड मैं वहां जाके अमेरिका में क्या बोला माई कंट्री बिग प्रॉब्लम वहीं ए फांडिशन तो चलिए आप अगर स्टेज प करना है आपने का टेस कैसे करें या जो बार इंटिफाय कैसे करें कैसे पहचाने समझे के मैं ठीक ए और उक कर नहीं कर रहा. comparative advantage क्या है आसपास को देखके consumer advantage क्या है मेरे customer को बड़े ध्यान से देखके तो पहला चीज तो यह है कि जो आप problem solve कर रहे हैं ऐसा नहीं कि वह सेम चीज़ कर रहे हैं जो सब के सब कर रहे थे दूसरा जब आप करते हैं इसको solve करते हैं वक्त आपको यह देखना है कि क्या मेरे business में मैं कितनी जल्दी और किस quantum पे पैसा वापस recover कर पाऊँगा जो मैं basic investment इसकेंदर करने वाला हूँ जिसमें दो चीज़े हैं एक है negative cash flow और दुछ है negative margin यह दोनों को संभलना जरूरी है क्योंकि हम ना सर्वाइवर्शिप बायस में फंजाते हैं आप लोग के news channel में अकबारों में बहुत बढ़िया बढ़िया news आती है और उसमें जो सर्वाइव किये थे ओयो अक्सर सक्सर स्टोरी आती है और वो स्टोरी देख करके लगता है यह तो मैं भी कर लूँगा यह तो बहुत असान है वो सर्वाइवर्शिप बायस है आप उसमें पीछे 10,000 लोगों ने ट्राय किया था तो एक आगे निकला है उसमें उसको देख करके एकदम से अपने को नेगेटिव मार्जन और नेगेटिव कैश फ्लो वाले बिजनस में अचानक नहीं घुसना चाहिए और शुरू से बिकोज एक्स्पैंशन विदाउट मार्जन इस कमिटिंग सुसाइड उके उनलेस आपके पास डीप पॉकेट्स हो तो कोई भी आपके पास इंवेश्टर आएगा वो देखेगा फेले के बिजनस में कंटिनुटी कितनी है तो उसको बोलेंगे रेकरिंग रेविन्यू मॉडल तीसरा चीज़ अगर आपके बिजनस में कंटिनुटी नहीं है रे नहीं तो साल पांच साल में एक बार लेगा या फिर वो एक option है कि कंपलशन के लिए बहुत इंपॉर्टन चीज़ है आपका प्राइट एक option है कि कंपलशन है आपका प्राइट ऑक्सीजन है कि नहीं है तो पिर इसके बाद यह देखना है जो आपकी जो marketing campaign है उसमें इन्फ कि प्रेस्टीज ने किया था अच्छा काम एक बार Master Stroke खेला था चेस्थ खेलता होगा जरूर किसे क्या बोलते हैं शे और मात जो वीवी से करें प्यार वो प्रेस्टीज से कैसे करें इंकार राइट दोनों को पकड़ लिया अभी पत्नी बोले पत्ती को प्रेस्टीज दिला बोले नहीं नहीं तो आपको इनिशेटर, इंफ्लुएंसर, डिसाइडर, बायर, कंजूमर सबका धियान रखना पड़ेगा कंजूमर के फीडबाक लेने की तियारी करनी पड़ेगा इसको बोलते हैं इंप्रूव्मेंट चाहिके लिए अगर आप फीडबाक की तियारी नहीं कर रहे है क्योंकि कस्टमर सिगनल देता है अच्छी कंपनी अच्छा ब्रैंड प्रॉडट बना देता है और अगर आपने वह दे दिया इंवेस्टर् के पास जाने से पहले कुछी लो को इमपॉर्टन समझना है आपको इंवेस्टर उस बिजनस में इंटरस नहीं लेता जो transactional in nature में, जिसमें माल दो, पैसा लो, माल दो, पैसा लो, अगर आपका business का format जीव जीवत से जीवनम, शास्तर में बता गया है, जब एक जीव का जीवन, दूसरे जीव के जीवन पे निरभर होने लग जाए, इसको बोलते है ecosystem, ecosystem तुम रोज चर्चा करते हैं, आप business news channel में करत है, ecosystem का foundation समयना जुरूरी है, foundation ने एक जीव का जीवन, दूसरे जीव के जीवन पे निरभर कैसे करें, ताकि सब लोग एकटे मिलके उसको evolve करें, दुनिया की 10 सबसे बड़ी company में से अगर आपने 5 उठा ले, alphabet मतलब Google, project नहीं ये platform है, Microsoft project नहीं ये platform है, Apple का iOS project नहीं ये platform है, Facebook project नहीं ये platform है, अगर आप दुनिया की 10 में सबसे बड़ी 5 company उठा लें तो सब platform है, वो एक ऐसे ecosystem है, जहां दूसरे लोग मेहनत कर रहे है, multi-sided transactions हो रही है, जिसमें disconnected लोग connect हो रहे है, unconnected लोग connect हो रहे है, multi-sided transactions हो रही है, पदा नहीं है, शायद मैं सधारन बाशा में ब YouTube ने प्लाटवर्म बनाया और platform में क्या होता है, content consumer भी है, content creator भी है, content पे advertiser भी है, और YouTube खुद भी है, सधारन बाशा में, कठोर बाशा में, क्या कहते है विपन भाई, के जुआ खेलने वाला पैसा नहीं कमाता, जुआ खेलाने वाला कमाता है, जुआ खेलाने वाला कमाता में जो कि अपने आप ग्रोग करें जब ऐसे फॉर्माट्स आते हैं तो इंवेस्टर एकदम एक्साइटेड हो जा रहे कुछ है इसमें दम है तो सुनता है उसके बाद बड़ी गहरी बात कहीं आपने तो आप जब इंवेस्टर के पास जा रहे हो जो मैं देखता हूं स्टारट अप नेशन पर कहीं इन्वेस्टर साथे लेकिन वह सबसे पूछता हूं कि आपके पास जब कोई आता है प्रपोजल लेके तो आप क्या देखते हो शाद हंड्रिट आपके बढ़ाई जा रहे हैं यह रामुका का गल्ला संभाल लेंगे बहुत इंपॉर्टन है अकबर ने अपने नवरत ने बिल्ट किये कि आपके नवरत ने त्यार है आपकी और मैन पावर के में कि सुपर पावर रोके बहुत इंपॉर्टन प्रिंसिपल है क्योंकि केल करने के लिए सक्षम हो तो चलिए सब कुछ हो गया आपने अच्छा आइडिया ले आया सॉलूशन ढूंड लिया पैसे भी मिल गए टीम भी बन गई धंदा चल निकला लेकिन बहुत सारे स्टार्टप एक समय तक तो बड़ा अच्छा करते हैं बड़े प्रोमिसिंग लेकिन फिर नीचे चले जाते हैं क्या गलती होती है बहुत सिंपल है जी बड़ा सरल है एक गोल्डन स्टेट्मेंट है याद रख ले आज आपके माधियम से चैनल पे मैं सबको कहना चाहूंगा जिंदगी भर के लिए याद रखें पहला प्रोड़क्ट फाइनल प्रोड आता है कोई भी बड़ा ब्रैंड जहां तो शुरू हुआ था आज वही प्रोड़क्ट नहीं बेच रहा सब इवाल्व कर चुके हैं कोई भी मोबाई लाब जो बढ़िया है वह जो पहले आपने करी थी उसके बद कई नहीं वर्जन आ चुके हैं इसको बोलते हैं इंप्र बड़ा पीचस देख लिया अभ़ी क्या चांज अबहुम पेट भी आखने सबंगे हैं क्या इसको अमनेंट करेंक्ल इसको मन्तल करना जरूरी है के कस्टमर के सारे टच-फइपाइफ निपकर बार इस पे question करो, कहीं बार यहीं से product बनके निकल के आएगा, product competition को देखके नहीं बनाते है, customer के signal को देखके बनाते है, customer क्या feedback दे रहा है, feedback को feed forward में convert करना है, complaint is a gift, catch it, golden statement क्या है, complaint is a gift, catch it, आपको यह मानना ही पड़ेगा, आपका प्रशने को मैं summarize करता हूं, उत्तर को मैं, कि मानना ही पड़ेगा, कि business में problem आएगी, business fail होएगा, कोई पहला product final नहीं होता, तो इसलिए पहले pilot experimentation करिए, scale up नहीं करिए, because scale kills, एकदम scale नहीं करना कभी भी, scale kills, एकदम पट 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 पेशल एपिसोड में, आपने हमारी जो young aspirant जनता है देश की, जो start-up करना चाहती है, कुछ बड़ा करना चाहती है, उनको एक मजबूती रादा दिया, बहुत बहुत शुक्रिया, आमसे बाचीत करने हैं